आने वाली गर्मी में दुश्मन देश pakistan एक एक बूंद पानी को तरस सकता है और ये तड़फ pakistan को कोई और नहीं बल्कि भारत देगा। दरअसल शाहपुर कंडी बैराज बांध का काम पूरा हो गया है। बुधवार को ट्रायल के तौर पर झील के कैचमेंट एरिया में पानी भरना शुरू कर दिया गया। शाहपुर कंडी बैराज बांध रंजीत सागर बांध प्रोजेक्ट की सेकंड यूनिट है। प्रोजेक्ट पर करीब दो हज़ार सात सौ तिरानवे करोड़ रुपए लागत आई थी। नमस्कार, मेरा नाम है राजकीय वर्मा और आप देख रहे हैं Reporter Ji. आपने अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। जम्मू कश्मीर और पंजाब दोनों ही राज्यों की पानी की जरूरत है। अभी रावी नदी का कुछ पानी माधोपुर हैंडवर्क से pakistan चला जाता है, मगर अब इस प्रोजेक्ट के पूरा होने के बाद pakistan को जाने वाला पानी रोक दिया जाएगा। बांध के शुरू होने से रावी नदी का पानी पंजाब के साथ-साथ जम्मू कश्मीर के खेतों तक पहुंचेगा। एक मार्च तक इस बांध में पानी भरने का काम शुरू होना था, मगर बुधवार से पानी शाहपुर कंडी झील में छोड़ दिया गया है। जानकारी के मुताबिक झील में पहले लगभग चार फुट तक पानी भरा जाएगा। इसके बाद शाहपुर कंडी में पंजाब के हिस्से में बने दस स्लाउस की जांच की जाएगी। इसके बाद आठ फुट पानी भरने के बाद दोबारा जांच की जाएगी। यहां से पानी माधोपुर को छोड़ा जाएगा। एक मार्च से शाहपुर कंडी झील में पूरी तरह से पानी भर दिया जाएगा। शाहपुर कंडी बांध प्रोजेक्ट के पावर हाउसों की कंस्ट्रक्शन का काम भी जोरों पर चल रहा है और पावर हाउसेज के कंस्ट्रक्शन के बाद दिसंबर दो हज़ार पच्चीस तक बिजली प्रोडक्शन भी शुरू कर दी जाएगी। इसके बाद पंजाब और जम्मू डिवीजन के किसानों के खेतों तक इस पानी को पहुंचाने का काम किया जाएगा। इस बांध से सबसे अधिक फायदा जम्मू कश्मीर के किसानों को होगा। इस प्रोजेक्ट के तहत रावी नदी से जम्मू कश्मीर को हर रोज ग्यारह सौ पचास क्यूसेक पानी मिलेगा, जिससे कठुआ और सांबा जिलों में बत्तीस हजार एक सौ तिहत्तर हेक्टेयर कृषि भूमि को सिंचाई के लिए पर्याप्त पानी उपलब्ध हो सकेगा। परियोजना में दो हज़ार छह मेगावाट बिजली प्रोडक्शन का भी टारगेट रखा गया है। लेकिन इस सब के बीच आर्थिक और राजनीतिक संकट से जूझ रहे pakistan के लिए एक बड़ा झटका साबित होने वाला है। आपको ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट्स कर जरूर बताएं।